कुलदीप सरोय, मनीष और चिराग, ये साथी हरियाणा से हैं। इनको आज पांचों को रिहा किया जा रहा है। साथियों 27 लोगों की हाई कोर्ट से बेल हो चुकी है। कल भी और मंडे को भी और आने वाले समय में सब लोगों को ऐसे रिहा किया जाएगा। साथियों, मेरा आने का, आज लाइव आने का मेरा एक मकसद है कि मैं आप लोगों की जानकारी देना चाहता हूँ कि जितनी भी ये जो बेल है, जो 27 की 27 जो बेल हुई हैं, वो हाई कोर्ट से बेल हुई हैं और अब हम कोशिश करेंगे कि लोअर कोर्ट में सारी बेल हो जाए। और भीम आर्मी भारत एकता मिशन के advocates Mahmood Paracha, Omi Bharti, M S Arya, Suraj Mohan Arya, Shyam Mohan Arya और बहुत सारे तमाम एडवोकेट्स, हमारी टीम जो लगातार 22 तारीख से लेकर और बेल तक पूरा संघर्ष किया और उसके बाद में ये हमें कामयाबी मिली। और अब तो रास्ता साफ हो गया है, तो अब सारे जितने भी लोग हैं 90 के 96 लोगों की बेल होने में आसानी हो जाएगी। अब और एडवोकेट्स भी हमारा साथ दे रहे हैं तो उनका भी मोस्ट वेलकम है, वो सारे लोग एडवोकेट्स आए क्योंकि बड़ा काम है, टीम वर्क होना चाहिए। और जैसे जमानती की बात है तो एक साथी का फ़ोन आया कि बहुत सारे साथियों का फ़ोन आ रहा है कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए जमानती के लिए। मैंने पिछली लाइव में भी बताया था कि क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए, कि कोई भी जमानती हो उसका एक फ़ोटोग्राफ्स हो, पासपोर्ट साइज, पहचान पत्र हो, गाड़ी की कोई आरसी हो, या तो फोर व्हीलर हो टू व्हीलर हो, अगर कोई गवर्नमेंट सर्वेंट है तो पेशी लीफ हो, या प्राइवेट लिमिटेड में भी हो तो पेशी लीफ हो, या कोई एफडी हो पंद्रह हज़ार रुपये की। पंद्रह हज़ार रुपये नहीं देना। एक साथी ने बोला था कि, कि किसी से फ़ोन किया तो करे पंद्रह हज़ार रुपया लेके आने पड़ेंगे किसी एडवोकेट्स ने, तो मुझे लगता है कि ऐसा किसी एडवोकेट्स ने नहीं कहा होगा, मगर फिर भी किसी ने कहा होता किसी को एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपकी पहले ही पहले ही दिन से भीम आर्मी भारत एकता मिशन के सभी एडवोकेटों ने ये घोषणा की है कि किसी को भी एक पैसा देने की कोई ज़रूरत नहीं है। और आज तक किसी से भी कोई पैसा किसी भी तरह का नहीं लिया है भीम आर्मी भारत एकता मिशन ने इन केसों को लड़ने के लिए। अभी भी कोई पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है। तो साथियों, पंद्रह हज़ार रुपये की जमानत का कागज़ चाहिए, ना कि पंद्रह हज़ार रुपये चाहिए। तो क्लियर बात हो गई है। और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए? एक फोटोग्राफ्स, पहचान पत्र, आधार कार्ड और आरसी, गाड़ी की आरसी होनी चाहिए, या तो फोर व्हीलर टू व्हीलर की आरसी होनी चाहिए, पंद्रह हज़ार तक की जो कीमत की गाड़ी हो।
उसके बाद एफडी भी लग सकती है। और एफडी अगर नहीं हो तो कोई अगर गवर्नमेंट सर्वेंट है या प्राइवेट भी जॉब करता है तो उसका आई कार्ड और प्लस सैलरी स्लिप ये होनी चाहिए, इससे कि जमानत हो जाएगी और आपके बच्चे बाहर आ जाएँगे। हमारी पूरी टीम लगी हुई है कि हम ऐसे लोगों को भी वॉलंटियर्स कर रहे हैं कि वो लोग आएँ और उनकी जमानत भी दें, जैसे कि लगातार हो रहा है। तो साथियों, टोटल आठ बच्चे बाहर आ चुके हैं, तीन कल आए थे, पाँच आ गए हैं, टोटल आठ आए हैं। डेली आठ दस बीस लोग छूटते रहेंगे और सोमवार को ज़्यादा लोगों की रिहाई होगी। सोमवार को और ज़्यादा लोगों के बेल भी लगा रहे हैं हम लोग। तो और साथी भी हमारे आ रहे हैं, जो एडवोकेट साथी हैं वो भी हमारी मदद कर रहे हैं और लोग भी अब आसानी से बेल करा चुके हैं, क्योंकि 96 लोगों की बेल कराना एक, एक बहुत टफ टास्क था, मगर हमारी टीम ने, जो हमारी टीम लगातार काम कर रही है, उस टीम ने इस सफलता को प्राप्त किया और हम लोगों की बेल लेने में कामयाब हुए। कुछ चंद लोग, कुछ पार्टी के चंद लोग हैं, अलग-अलग पार्टियां बना रखी हैं लोगों ने, उन पार्टियों के लोग कुछ कह रहे हैं कि भीम आर्मी के एडवोकेट्स कुछ काम नहीं कर रहे हैं। तो सारे लोग पढ़े लिखे हैं, आप जो हाई कोर्ट से बेल हुई है उन सबके जमानत निकाल लेना, जमानत निकाल लेना, जमानत के ऑर्डर निकाल लेना, किसने बेल कराई है सब पता लग जाएगा, कौन ने वकालतनामा, किसके वकालतनामा लगे हैं सब पता लग जाएगा, किस किस की बेल किस किस ने कराया है वो सारा कुछ पता लग जाएगा, आप समझ आ रहे हैं। और बाकी जैसे ऑर्डर हमारे हाथ में आएंगे तो हम उसको पब्लिश ही कर देंगे, तो उससे क्लियर हो जाती है। मैं उस ज़्यादा लफड़े में नहीं पड़ना चाहता, क्योंकि लास्ट मैंने कहा था कि मैं कोई खींचाकटी नहीं करना चाहता, मगर कुछ चंद लोग जो अपनी पार्टी को चलाने के चक्कर में पहले भी काम बिगाड़ा था उन लोगों ने, पचास एप्लीकेशन एक साथ लगाने के लिए, और आज भी वो हरियाणा में जाके बहुत कुछ कर रहे हैं कि भीम आर्मी के लोग कुछ नहीं कर रहे, भीम आर्मी के लोग कुछ नहीं कर रहे, भीम आर्मी के लोग कुछ नहीं कर रहे। अरे तुम लोगों ने तो इतना लेट करा दिया इस बेल होने में, नहीं तो पहले ये बेल हो जाती। अगर आप लोग अपनी गंदी मानसिकता, गंदी राजनीति को नहीं करते तो शायद ये बेल पहले ही हो जाती। तो अपनी राजनीति को, अपनी गंदी मानसिकता को अपने पास रखो, लोगों को बाहर आने दो। ज़्यादा लोगों की ताली बटोरने का अगर ज़्यादा ही शौक़ है तो कुछ और काम कर लीजिए, इससे तुम्हें कुछ वोट मिलने वाली नहीं है। सब लोग जानते हैं कि तुम्हें कितनी वोट मिलने वाली है, तुम्हारा समाज में क्या अस्तित्व है। अभी भी तुम चुनाव लड़े थे तो तुम्हें कितनी वोट मिली थी, सारी सीटों पे आप लोग की जमानत जब्त हो गई थी। ठीक है, बहुत सारी पार्टियां लोगों ने बना रखी हैं। तो आप भीम आर्मी से कंपेयर ना करें। भीम आर्मी भारत एकता मिशन बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के विचारों का एक ऐसा दल है जो जवाब देता है लोगों को, लोगों की मदद करता है, समय समय पे लोगों की मदद की है। ये साबित किया है हर बार चंद्रशेखर आज़ाद जी ने, उनकी टीम ने, हम लोगों ने कि हम लोग जब कोई भी काम करते हैं तो मेहनत से करते हैं, ईमानदारी से करते हैं और लोगों को विश्वास भी हो रहा होगा। क्योंकि आज तक कोई एडवोकेट्स, ज़्यादातर एडवोकेट बाहर निकल के नहीं आई, मगर जब से भीम आर्मी भारत एकता मिशन आई है लोग एडवोकेट बाहर निकलते आए हैं। और हमने शपथ ली है कि हम पूरे देश में एक वकीलों का नेटवर्क खड़ा करेंगे जिससे कि लोगों को मदद मिल सके। और आज जितने भी लोग बाहर हैं वो कहेंगे कि जितने भी दिल्ली में एडवोकेट्स काम कर रहे हैं, क्या उन्होंने एक पैसा लिया किसी से, उन्होंने मदद की है, हम फ्री ऑफ कॉस्ट मदद करेंगे क्योंकि हम पे कर्ज है बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर का, क्योंकि उनकी वजह से हम वकील बने हैं। ये एडवोकेट्स की बात हो गई है।
लाखों एडवोकेट तैयार करने का हम काम कर रहे हैं। हमने शपथ लिया पूरे जीवन के अंदर हम पूरा नेटवर्क बनाएंगे, जगह जगह जाकर पूरे देश के हर स्टेट में जाकर हम नेटवर्क बनाएंगे। क्योंकि एडवोकेट्स अगर स्ट्रांग होते हैं तो आपको लीगली फाइट करने में आसानी हो जाती है। अगर एडवोकेट्स स्ट्रांग नहीं होते तो लीगली फाइट करने में बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, क्योंकि सारी सीटों पर उन लोगों के लोग बैठे हैं, सारे चाहे जजेज हों चाहे और लोग हों, तो ये तो हमें थोड़ा सा प्रॉब्लम होनी पड़ती है। पर साथियों टोटल 27 लोगों की बेल हो चुकी है। मैं उनको नाम एक बार और फिर बता देता हूँ। नानक, नानक सिंह हैं, उनकी बेल और बाहर भी आ चुके हैं। बूटा सिंह है, बीरेंद्र कुमार है, लखविंदर सिंह है, रामपाल हैं, रिचपाल हैं, रामपाल दूसरे रामपाल हैं, नंदू हैं, लखविंदर अंकुर हैं, बंटी हैं, विनोद हैं, चिराग हैं, सोमपाल हैं, सुमित हैं, गुरुदास हैं, रोहित है, गुरुबचन है, अमरदीप, मनीष, बलराम, सनी, तूफान लाल, कुलदीप सरोय, सतीश कुमार, राहुल, गौरव, पंकज कुमार, इन लोगों की बेल हो चुकी है। और मध्य प्रदेश से तीन लोग थे, अशोक कुमार, तूफान लाल और एक साथी और हमारे थे वहाँ से, तो तीनों साथियों में से विनोद कुमार, तो दो साथियों की बेल हो चुकी है, अशोक कुमार की बेल रह रही है, तो उसकी हम जल्दी से जल्दी कराएंगे। दिल्ली के तीन साथी हैं, उनकी भी हम बेल कराने की सोमवार को लगाने की प्लानिंग कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के ग्यारह साथी हैं, तो चंद्रशेखर भाई की छोड़ने के बाद में हम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की वहाँ बेल लगाने की कोशिश करेंगे। हरियाणा और पंजाब के लोग, उनकी बेल लगाने की प्लानिंग हम कर रहे हैं, जितने भी लोग बच गए। और एक हमारा साथी जम्मू एंड कश्मीर का है पवन कुमार, उसकी भी हम बेल लगाएंगे। तो जल्दी से जल्दी सारे लोगों की बेल हो जाएगी। और आप जमानती भी तैयार कर लें, दिल्ली के लोग भी जमानत देने को आप बाहर निकलें, घरों से बाहर निकलें। और अगर परिवार वाले दें तो बहुत अच्छी बात है, परिवार वाले पर नहीं किसी कारणवश नहीं हो पा रहा है तो दिल्ली के लोगों की ड्यूटी बनती है, जो मिशन के लोग हैं, जो आंदोलन के लोग हैं, वो आगे आएँ। और हमारे एडवोकेट्स हैं, एडवोकेट्स एम एस आर है, उनका नंबर मैंने पहले भी दिया था, आज भी दिया था, nine two one three four double zero five eight four ये नंबर है उनका। एक है सूरज मोहन आर्य है, nine eight one eight double one seven two seven eight इनका नंबर है। मेरा नंबर खुद है nine five eight two nine zero double five zero six, ये मेरा नंबर है।